Hello students, welcome to Gyan Bindu Academy YouTube channel. और इस सीरीज़ में इसके पहले मैं दो लेक्चर आपको मिल चुके होंगे, जिसमें मैंने Biochemistry के क्वेश्चंस GATE के, बीटी के, XL के और IIT JAM के आपको डिस्कस किए हैं। और इसी टाइप के क्वेश्चन आपको इस साल भी मिलने वाले हैं Biochemistry से रिलेटेड, और चार से पाँच क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। So let's discuss more questions from the Biochemistry section of GATE, BT, XL and IIT JAM. Okay, तो पहला क्वेश्चन ये क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, which of the following types of molecules act as biological catalyst. Catalyst का मतलब होता है ये एंजाइम्स की तरह काम करते हैं, ठीक है। ये एंजाइम्स का जो रेट है, हाँ, रिएक्शन का जो रेट है, एंजाइम कैटलाइज रिएक्शन का जो रेट है वो बढ़ जाता है, वो ज़्यादा होता है। हाँ, तो बेसिकली इनमें से कौन-कौन से मॉलिक्यूल्स आपके जो है कैटलिस्ट की तरह काम कर सकते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। और तीन मॉलिक्यूल के नाम दे रखे हैं, एक है प्रोटीन्स, उसके अलावा दूसरा है आरएनए और तीसरा है फॉस्फोलिपिड। तो देखो, इस क्वेश्चन को आंसर करना तो बहुत आसान है, क्योंकि सभी को पता होगा कि जो प्रोटीन्स हैं, जो सारे के सारे एंजाइम्स होते हैं वो प्रोटीन्स होते हैं, except one which is ribozyme, और राइबोजाइम जो होता है वो बना हुआ होता है आरएनए का, ठीक है। तो करेक्ट आंसर तो आपका पी एंड क्यू हो जाएगा। लेकिन आपको हो सकता है कहीं और किसी, किसी एग्जाम में, किसी इंटरव्यू में या किसी जॉब इंटरव्यू में इस टाइप का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि बताइए कार्बोहाइड्रेट्स एंजाइम की तरह काम क्यों नहीं करते, या जो आपके न्यूक्लिक एसिड्स हैं, न्यूक्लिक एसिड में जो डीएनए है, डीएनए एक कैटलिस्ट की तरह काम क्यों नहीं करता है, या फॉस्फोलिपिड जो हैं, जो लिपिड मॉलिक्यूल्स हैं वो आपके आ, आ, एंजाइम की तरह या कैटलिस्ट की तरह काम क्यों नहीं करते हैं। तो उसका कारण ये है, जो आपके फॉस्फोलिपिड्स हैं या लिपिड बाईलेयर है उसकी एक लीनियर स्ट्रक्चर होती है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं डीएनए की भी एक लीनियर स्ट्रक्चर होती है। और अगर हम बात करें आपके कार्बोहाइड्रेट्स की, चाहे वो सेलुलोज हो, चाहे स्टार्च हो, चाहे ग्लाइकोजन हो या काइटिन हो, किसी की भी अगर बात करें तो उनकी भी स्ट्रक्चर मेजर पोर्शन जो होता है that is linear. तो बेसिकली आपको एंजाइम की तरह काम करने के लिए ग्लोबुलर शेप चाहिए होती है, जिसको हम कहते हैं फोल्डेड कन्फर्मेशन। हाँ, तो जिस भी मॉलिक्यूल के अंदर आपकी ग्लोबुलर शेप मिलेगी वो मॉलिक्यूल्स आपके कैटलिस्ट की तरह काम कर पाएंगे। हाँ, और दो ही मॉलिक्यूल्स हैं जिनके अंदर ग्लोबुलर शेप मिलती है, एक है आपका आरएनए और दूसरा कौन सा है, प्रोटीन्स। तो यहाँ पे जो आंसर होना चाहिए P and Q. So let us move ahead on to the next question. Next question में क्या है, <clears throat> ये क्वेश्चन आपका मोल कॉन्सेप्ट पे बेस है। मैं इस क्वेश्चन को पढ़ देता हूं पहले।
इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the number of molecules of a nucleotide of molecular weight 300 gram per mole present in 10 picomoles. अब देखो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स अगर पूछे गए हैं ना तो आपको मॉलिक्यूलर वेट से कोई लेना देना है नहीं, you must understand that. इसका रीजन ये है कि नंबर ऑफ मोल से ही नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स डायरेक्टली निकाले जा सकते हैं, इसका कारण ये है। तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स का फॉर्मूला क्या होता है, number of molecules is equal to number of moles, number of moles into Avogadro number, Avogadro number. तो एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई अगर नंबर ऑफ मोल्स को कर दोगे तो आपको नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स यहाँ पे मिल जाएंगे। अब बेसिकली यहाँ पे हमें मोल्स में तो दिया हुआ नहीं है, ये पिको मोल्स में दिया हुआ है, तो हम इसको कैसे लिख लेंगे, मोल्स में लिख लेंगे। और पिको कितना होता है, माइनस ट्वेल्व होता है, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ten into ten to the power minus twelve moles हो जाएगा। हम्म? और यहाँ पे अगर हम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स अगर निकालेंगे तो मैं कैसे लिखूंगा, ten into ten to the power minus twelve, ये हो गए नंबर ऑफ मोल्स। और एवोगैड्रो नंबर कितना होता है, सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री और zero two into ten to the power twenty three. यहां से अगर आप निकालोगे तो ten into six point zero two multiplied by ten to the power eleven. अगर इसको करेंगे तो six point zero two into ten to the power twelve. तो जो आंसर हमारा आएगा, हाँ यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में दिया हुआ है, तो यहाँ पे आएगा सिक्स पॉइंट जीरो टू। तो यहाँ पे इसका कोई मीनिंग नहीं था। जहां पे आपको ग्राम्स दे रखे होंगे वहां पे आपको नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए आपको किसकी जरूरत पड़ेगी, मॉलिक्यूलर वेट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। नंबर ऑफ मोल्स का जो फॉर्मूला होता है that is molecular, uh, weight in grams divided by molecular weight. Molecular weight आपका डाल्टन्स में भी हो सकता है और डाल्टन्स को ही हम लोग क्या कहते हैं, ग्राम पर मोल कहते हैं। Let us move ahead on to the next question. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। <clears throat> अगले क्वेश्चन में क्या कहा गया है, which of the following strategies are used by cells for metabolic regulation. ठीक है, मेटाबॉलिक रेगुलेशन के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, कौन-कौन सी स्ट्रेटजीज यूज की जाती हैं। आपने सेल सिग्नलिंग में पढ़ा होगा कि वहां पे अगर किसी एंजाइम का फॉस्फोराइलेशन हो जाता है तो वो कई बार एक्टिवेट हो जाता है, वो प्रोटीन कई बार इनएक्टिवेट भी हो जाता है। हाँ, अगर किसी प्रोटीन का फॉस्फोराइलेशन हो जाता है तो वहां पे भी सेम चीज होती है। इसके अलावा एंजाइम्स की जो एक्टिविटी का रेगुलेशन है वो एलोस्टेरिक, हाँ, एलोस्टेरी के थ्रू भी होता है। जैसे कि हम लोग बात करते हैं पीएफके की, हम्म, पीएफके में अगर लो एटीपी है तो ये एक्टिव होता है, अगर हाई एटीपी हो जाता है तो ये it becomes inactive. ठीक है, अगर एटीपी की अमाउंट सेल के अंदर ज्यादा हो जाती है तो जो पीएफके है वो क्या हो जाता है, it will become inactive. ठीक है, ये क्या हो जाता है आपका, इनएक्टिव हो जाता है। हम्म?
इसके अलावा फीडबैक इनिबिशन, फीडबैक इनिबिशन किसको कहते हैं? अगर कोई पाथवे है, सपोज मैंने ए बी सी लिखा, तो यहाँ पे जो है स्टार्टिंग वाला जो प्रोडक्ट है वो ए है, एंड वाला जो प्रोडक्ट है वो सी है। सपोज यहाँ पे ई वन एंजाइम लगता है, यहाँ पे ई टू लगता है। अगर सी का एक्युमुलेशन हो रहा है और सी जो है किसको इनिबिट कर रहा है, हाँ उसी पाथवे के फर्स्ट वाले एंजाइम को इनिबिट कर रहा है। या ऐसे भी हो सकता है किसी रिएक्शन में सपोज डी का कन्वर्जन ई में हो रहा है, यहाँ पे ये कोई एंजाइम यूज हो रहा है, तो अगर ई जो है आपका इसी सेम एंजाइम को अगर इनिबिट करने लग जाए तो इस टाइप के रेगुलेशन को हम लोग क्या कहते हैं, we call it feedback inhibition. तो देखो ये सारी की सारी स्ट्रेटजीज यूज होती हैं। मैंने वन बाय वन एक एक एग्जांपल आपको बताया एलोस्टेरिक रेगुलेशन का। सेल सिग्नलिंग में बहुत सारे प्रोटीन्स ऐसे होते हैं, इवन जैसे कि ग्लाइकोजन सिंथेज की बात करें तो ग्लाइकोजन सिंथेज जो है वो ग्लाइकोजन का सिंथेसिस कराता है। इसके अलावा ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज है जो कि ग्लाइकोजन को ब्रेक डाउन करता है ग्लूकोज में, हम्म, या ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में। तो बेसिकली उनका भी रेगुलेशन, दोनों जो एंजाइम्स है ग्लाइकोजन, अ, मेटाबॉलिज्म के लिए, हाँ, सिंथेसिस और ब्रेकडाउन के लिए जो दोनों एंजाइम्स हैं उनका भी रेगुलेशन किसके थ्रू होता है, फॉस्फोराइलेशन एंड डीफॉस्फोराइलेशन के थ्रू होता है। इसके अलावा जो है बहुत सारे सेल सिग्नलिंग के एंजाइम्स हैं वो भी आपके फॉस्फोराइलेशन डीफॉस्फोराइलेशन के थ्रू ही, हाँ, रेगुलेट होते हैं। एलोस्टेरिक रेगुलेशन का मैंने आपको जो है पी एफ के वन वाला जो ग्लाइकोलिटिक का एंजाइम है उसका एग्जाम्पल बताया। इसके अलावा जो है फीडबैक इनिबिशन में आपका बहुत अच्छा एग्जाम्पल आता है किसका, हेक्सोकाइनेज का, ठीक है, हाँ, hexokinase which is the enzyme of glycolysis, ठीक है। तो हेक्सोकाइनेज का एग्जाम्पल यहाँ पे आप ले सकते हो। हम्म? तो इस तरीके से यहाँ पे जो आंसर होना चाहिए पी क्यू एंड आर, ठीक है, पी क्यू एंड आर, मतलब यहाँ पे आर नहीं लिखा हुआ है तो डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। हाँ।